आज मैं आपके साथ lasooni murmura की रेसिपी शेयर करूँगी। मार्केट में लहसुनी मुरमुरे मिलते हैं ना, ये सेम वैसे ही बनकर तैयार होता है। किचन के बेसिक इंग्रेडिएंट से आप ये मुरमुरे तैयार कर सकते हो। तो चलो lasooni murmura बनाना स्टार्ट करते हैं। कढ़ाई में मैंने चार से पाँच चम्मच तेल लिया है। उसमें मैंने सींगदाना डाल के इसे तेल के अंदर अच्छे से सेक लेना है। सींगदाना सेक कर तैयार हो तब तक मैंने यहाँ पे लहसुन की दस बारह कलियाँ ली है। उसके छिलके निकाले नहीं है, उसे ऐसे ही हमें कूटना है, बारीक नहीं करना है। सींगदाना भी अस्सी परसेंट सेक गए हैं। उसी के अंदर हमें ये लहसुन की कलियाँ और थोड़े करी पत्ता डालकर इसे भी अच्छे से दो मिनट के लिए तेल में फ्राई करना है। अब यहाँ मैंने गैस की फ्लेम को बंद करके कढ़ाई को नीचे रख दिया है। हमें सारे इसमें मसाले करने हैं। मैंने आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच धनिया जीरा पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डाल के इसे अच्छे से मिक्स किया है और लास्ट में आधा चम्मच हींग डालकर इसे भी अच्छे से मिक्स कर लिया है। मसाले जल ना जाए इसके लिए मैंने कढ़ाई नीचे रखी थी। कढ़ाई को फिर से मैंने गैस पे रख दिया है और स्लो फ्लेम रखी है। इसमें मैंने ये मुरमुरे जो है सेक के पहले से ही रखे हुए थे। ये मसाले के अंदर ये murmura डाल के हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर मैंने यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक और दो चम्मच शक्कर का पाउडर डाला है। उसे फिर से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। मुरमुरे जब बन रहे थे ना तभी मेरे मुंह में पानी आ रहा था। मुझे ऐसा लग रहा था कि ये कब ठंडे हुए और मैं खा लूँ। ये मेरा सबसे फेवरेट है। मुरमुरे तैयार भी हो गए हैं और ठंडे भी हो गए हैं। इसे मैं कांच के जार में स्टोर कर रही हूँ। आप कोई भी एयर टाइट कंटेनर में इसे स्टोर कर सकते हो पंद्रह बीस दिन के लिए, ये ख़राब नहीं होते हैं। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना।